So hi friend, good morning. Vocab के पार्ट नंबर 6 में स्वागत है आपका। आज 5 वर्ड्स देखेंगे uh, और आप सभी को होली की शुभकामनाएँ। I hope आप होली सेफली और पूरा एंजॉय करते हुए और कोविड प्रोटोकॉल्स का पूरा ध्यान रखते हुए मनाएँगे। हैप्पी होली। चलिए शुरू करते हैं आज के 5 वर्ड्स। पहला देखिएगा। सो, आज बेसिकली नंबर हमारा 26 टू 30 मूव करेगा। हर दिन 5 वर्ड्स देख रहे हैं। पार्ट नंबर 6 से आज। फर्स्ट वर्ड एपोस्टेसी। एपोस्टेसी मतलब देखिएगा, एपोस्टेसी का दी एबंडनमेंट और renunciation of a religious और पॉलिटिकल बिलीफ और प्रिंसिपल। अबेंडन या रिनाउंस, रिनाउंस करना मतलब छोड़ देना, गिव अप कर देना, ठीक है। तो अगर कोई रिलीजियस या पॉलिटिकल बिलीफ या किसी प्रिंसिपल, कोई एक ब्रॉड प्रिंसिपल है जिसमें आप भरोसा करते थे, उस भरोसे को, उस फॉलोअरशिप को, उसको मानना अगर आप छोड़ दें, गिव अप कर दें, तो उसे बोलते हैं एपोस्टेसी। प्राइमरीली ये रिलीजियस के लिए रेफर करा जाता है, पर पॉलिटिकल बिलीफ भी इसको माना जा सकता है, ठीक है। तो एपोस्टेसी मतलब रिनाउंस, अबंडन या गिव अप कर देना, ठीक है, फॉलो करना छोड़ देना आप उसको। चलिए अब एग्जांपल देख लीजिए इसका, फिर इसको याद कर लेंगे। His apostasy of religious beliefs disappointed his parents. तो जो उसने रिलीजियस बिलीफ को मानना छोड़ दिया, रिनाउंस कर दिया या अबेंडन कर दिया, उससे उसके पेरेंट्स काफी डिसअपॉइंट हो गए। एक और एग्जाम्पल देखिए, after completion of his apostasy he declared himself an atheist. तो जब उसका एपोस्टेसी का प्रोसेस पूरा हो गया, उसने रिलीजियस बिलीफ पे भरोसा करना छोड़ दिया, तो उसने आपको एक, उसने अपने आप को एक अथीस्ट या एक नास्तिक घोषित कर दिया, ठीक है। ये एग्जाम्पल हो सकते हैं। चलिए अब इसे याद कैसे करना है। एपोस्टेसी से आप याद कर सकते हैं एपोस्ट्रोफी। आप जानते हो english में एक साइन होता है एपोस्ट्रोफी का साइन। तो मैं अक्सर इसमें गलती, मतलब याद करने के लिए बोल रहा हूं, इसमें मैं अक्सर गलती कर देता हूं। मतलब जितने भी रूल्स होते हैं ना english के, जिसके हिसाब से एपोस्ट्रोफी लगना चाहिए, मैं उन्हें हर बार गिव अप या तोड़ देता हूं, तो मैं इसका यूज समझ ही नहीं पाता। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं। एपोस्टेसी मतलब एपोस्ट्रोफी का जो साइन होता है, जिसमें हम अक्सर गलती कर देते हैं, सारे english के रूल्स तोड़ देते हैं, गिव अप कर देते हैं, रिनाउंस या अबेंडन कर देते हैं उन रूल्स को और सही यूज नहीं कर पाते। तो आप इससे आराम से याद कर सकते हैं, ठीक है। बट काफी स्पेसिफिक वर्ड है, पर कभी आ गया तो काफी काम आ सकता है आपके। काफी स्पेसिफिक और थोड़ा मुश्किल इसका यूज हो सकता है, पर अब याद हो गया। चलिए ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी पहले मतलब देखिए, बिहेवियर और language that is offensive और shows lack of respect for God और रिलीजन। मतलब ऐसा व्यवहार या लैंग्वेज जो ऑफेंसिव है या कम रिस्पेक्ट दिखाता है, रिस्पेक्ट में कमी रिलीजन या गॉड के लिए, ठीक है। तो एक तरह से कोई you know anti religion काम करना, उस तरह की इसको अप्रोच को माना जा सकता है, ठीक है। तो उस तरह के बिहेवियर और लैंग्वेज कहलाता है ब्लास्फेमी। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, यूज पहले, his parents are very religious and will not accept any form of blasphemy. उसके पेरेंट्स बहुत रिलीजियस हैं और किसी भी तरह का ऐसा बिहेवियर जो धर्म या भगवान के लिए ऑफेंसिव होगा या कम रिस्पेक्ट दिखाया जाएगा, उसे उसके पेरेंट्स एक्सेप्ट नहीं करेंगे। एक और देख लीजिए, many countries consider blasphemy as a crime. कई देश ब्लास्फेमी को एक क्राइम मानते हैं, तो ये भी मतलब काफी इंपॉर्टेंट यूज है, काफी कॉमनली वर्ड यूज होता है, ठीक है। अब याद कैसे करना है, ब्लास्फेमी से आप याद कर लो गलतफहमी, सिंपल सा हिंदी वर्ड है ब्लास्फेमी मतलब गलतफहमी। और भाई जो भी रिश्ता है आपका, पेरेंट्स का, फ्रेंड्स का, जो भी रिश्ता होता है, भगवान का बनाया हुआ रिश्ता है, तो उसमें गलतफहमी लाना भगवान का अपमान है, ठीक है। तो जब भी कोई दोस्त हैं आपके, पेरेंट्स हैं आपके, किसी भी अच्छे रिश्ते में गलतफहमी नहीं आनी चाहिए। गलतफहमी लाना मतलब भगवान के बनाए रिश्ते का अपमान करना। तो ब्लास्फेमी से आप गलतफहमी याद कर सकते हैं। गलतफहमी क्या अच्छी बात है, बुरी बात है? बुरी बात है भाई, फिर हम भगवान का अपमान कर रहे हैं। हमें रिश्तों की इज्जत करनी चाहिए क्योंकि भगवान के बनाए रिश्ते हैं। सिंपल सा लिंकेज इससे आप आराम से याद कर लेंगे। रिश्तों की इज्जत करिए और गलतफहमी मत आने दीजिए, that shows lack of respect, ठीक है। चलिए, रुकस, रुकस, रुकस का मतलब पहले जान लीजिए। रुकस का मतलब होता है साउंडिंग लाउड और रफ, एकदम से बहुत तेज लाउड और रफ सी आवाज निकालना उस तरह से, नो लाउड और हार्श उस तरह की आवाज, तो उसे बोलते हैं रुकस। यूज देखिए, fans became quite raucous with the loss of their team. तो टीम हारी तो वहां के जो फैंस हैं एकदम से बहुत लाउड, हार्श और रफ हो गए, तो उस तरह का एक इंप्लीकेशन होता है रुकस। एक और, the concert had a very raucous crowd, ठीक है। तो अब याद कैसे करना है, रुकस से आप याद कर सकते हैं रावण, ठीक है, क्लियर है, रकस आप याद कर सकते हैं रावण। रावण बिल्कुल you know लड़ाई के वक्त जब पूरा युद्ध हो रहा था तो गुस्से में बिल्कुल लाउडली चिल्लाया और एकदम से अटैक वगैरह किया, तो आप उसे रुकस से रावण याद कर सकते हैं। और रावण जब लड़ता है पूरा हथियार वगैरह के साथ तो बहुत लाउडली चिल्लाता है और रफ आवाज में, तो आप रुकस से रावण को याद कर सकते हैं और आराम से फिर कनेक्ट कर रहे हो लाउड और रफ साउंड, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट नेगेटिव कॉन्टेक्स्ट का वर्ड है बट काफी कॉमन यूज का होता है रुकस का, ठीक है। चलिए, लेमेंट, लेमेंट अब यहां देख लीजिए, Express very sad feeling about somebody और समथिंग, बहुत दुख या संवेदना व्यक्त करना, uh, बहुत दुख की फीलिंग एक्सप्रेस करना किसी इंसान के लिए या किसी चीज के लिए, ठीक है, अबाउट समबडी और समथिंग। अब एग्जाम्पल इसका यूज देख लीजिए, every citizen lamented the death of the former president. एक और देखिएगा, I lament the suffering of the old man suffering from infection. तो पहले मैं फॉर्मर प्रेसिडेंट की डेथ पर सभी सिटीजन्स को काफी दुख हुआ, उन्हें काफी सैड फीलिंग आई। या सेकंड एग्जांपल देखिए, मुझे काफी सैड फीलिंग आती है जब मैं उस ओल्ड मैन को देखता हूं जो इन्फेक्शन से या बीमारी से सफर कर रहे हैं। तो सिंपल सा यूज है, याद कैसे करना है, लेमेंट से आप सीमेंट याद कर लो, जब मैंने सीमेंट देखा जिससे घर बन रहा था, उसकी क्वालिटी इतनी खराब थी कि मैं देख के दुखी हो गया बिल्कुल। मतलब सीमेंट को देख के मेरे अंदर दुख की फीलिंग आ गई कि यार क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए थी इसकी। हो गया यार, ठीक है। तो ये कनेक्शंस आप कभी भूलोगे नहीं और आपको बार बार एग्जाम में आराम से याद आके मीनिंग निकल के आ जाएगा। और आपने यूज भी देख लिया इसका। आज का लास्ट वर्ड देखते हैं, रैम्पेंट। रैम्पेंट, एग्जिस्टिंग और spreading everywhere in a way that can not be control. मतलब एक ऐसी चीज जो या तो है या फैल रही है उस तरह से कि आप उसे कंट्रोल ही नहीं कर सकते, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कोविड बढ़ रहा है तो कोविड इज स्प्रेडिंग रैम्पेंटली, कोई बीमारी रैम्पेंटली बढ़ रही है, उस तरह कॉन्टेक्स्ट में इसको यूज कर सकते हैं। अब एग्जाम्पल देखिए, chain snatching is rampant in the market area, बहुत भीड़ रहती है कई बार, चेन स्नैचिंग बहुत कॉमन प्रैक्टिस हो गई है। एक और, corruption is rampant in many countries, कई देश ऐसे हैं जहां पे करप्शन बहुत रैम्पेंट है, बहुत फैला हुआ, जिसे कंट्रोल नहीं करा जा रहा, ठीक है। अब याद कैसे करना है, रैम्पेंट, रैंप जिस पे वॉक करते हैं ना आप, मॉडल्स वगैरह वॉक करते हैं, उस रैंप पे चारों तरफ एंट, चींटी फैल गई है। तो रैम्पेंट मतलब रैंप पे एंट का क्या हुआ, रैंप पे एंट फैल गई, उन्हें कंट्रोल ही नहीं करा जा रहा, पूरे रैंप पे एंट फैल गई है, चींटी जो होती है। हो गया यार, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये थे आज के पांच वर्ड्स। अगर पसंद आया हो, कंटेंट यूजफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऐसा रखना ताकि आपको अपडेट सारे मिलते रहे जैसे वीडियो रिलीज होता है। एंड प्लीज कमेंट जरूर करिए, आपके valuable comments are very precious. आगे कंटेंट क्या आना चाहिए, क्या इंप्रूवमेंट हो सकता है, ऑल द फीडबैक्स, अच्छी बुरी और क्रिटिसिज्म आर मोस्ट वेलकम, ठीक है। थैंक यू सो मच। अब कल मुलाकात होगी आपसे, सबको दोबारा happy Holi. Thank you so much.